Welcome to jivan jyoti classes और मैं हूं विकेश कुमार। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं most important question of real number class tenth. तो चलिए शुरू करते हैं। Real number most important question जो कि अक्सर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। पिछले दस सालों में जिस पैटर्न से क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसी के अकॉर्डिंग हमने रिसर्च करके कुछ क्वेश्चंस लेकर आए हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो क्या बोल रहा है, find the total number of factor of prime number. ध्यान दीजिए, find the total number of factor of prime number. ठीक है, यानी prime number का टोटल फैक्टर कितना होगा। तो एक बात बताइए, prime number होता क्या है? सिंपली prime number क्या होता है? जो नंबर वन और खुद से यानी इस सेल्फ से डिवाइड होता हो, ठीक है, वही prime number होता है। तो फैक्टर भी क्या होगा, वन एंड इट्स सेल्फ। तो कितने हो गए prime factor? ठीक है, किसी भी prime number का, किसी भी prime number का, prime number का दो prime factor होते हैं। ठीक है, किसी भी prime factor का दो फैक्टर होते हैं, ये बोल सकते हैं। किसी भी prime number का दो फैक्टर होते हैं। कौन कौन होता है? एक तो वन होता है, ये फिक्स है, और जो नंबर रहेगा खुद का नंबर। जैसे मान लीजिए हम कोई prime number ले लेते हैं सेवन, तो सेवन का फैक्टर क्या होगा, वन होगा और सेवन होगा। क्लियर है पॉइंट? तो किसी भी prime number का फैक्टर जो होगा वो होगा टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्या बोल रहा है, find the sum of exponent of prime number, sorry, find the sum of exponent of prime factor in the prime factorization of 196। Question ध्यान से पढ़िए, बोल रहा है find the sum of exponent of prime factor in the prime factorization of 196, यानी 196 का जो भी prime factorization हो रहा है, ठीक है, जो भी prime factorization हो रहा है, इस prime factorization का जो पावर है यानी exponent है, तो exponent का पावर का सम, तो 196 को अगर हम फैक्टर करते हैं तो क्या आया, two into two into seven into seven, यानी two square into seven square. दो prime factor है, टू और सेवन, ठीक है, टू और सेवन यहाँ पे फैक्टर है इसका, तो टू का पावर क्या है टू और सेवन का पावर क्या है टू, यानी इसका जो प्राइम फैक्टर हुआ इसका पावर का सम, exponent का सम, तो टू प्लस टू क्या होगा फोर। तो आंसर क्या आ गया हमारे पास फोर। क्लियर है पॉइंट। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब ध्यान दीजिए बोल क्या रहा है, Two positive integers a and b, a and b दो पॉजिटिव इंटीजर्स है। ए को हम लिख रहे हैं x cube y square and b को लिख रहे हैं एक्स वाई क्यूब। क्लियर है पॉइंट। ए को लिख रहे हैं एक्स क्यूब वाई स्क्वायर और बी को लिख रहे हैं एक्स वाई क्यूब। ठीक है, तो हमें इसका LCM फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है? LCM. तो LCM फाइंड करने का सबसे आसान तरीका ये होता है कि जो भी फैक्टर है, जो भी exponent है, जिस फैक्टर का exponent जितना ज़्यादा है वही ले लेंगे। यानी एक्स है और वाई है, दो ही यहाँ पे नंबर है, एक्स एंड वाई। तो एक्स का जो मैक्सिमम पावर है वो क्या है, थ्री है, तो एक्स क्यूब ले लेंगे। और वाई का मैक्सिमम पावर क्या है, देखिए यहाँ पे वाई स्क्वायर है, यहाँ वाई क्यूब है, तो इसको वाई क्यूब ले लेंगे, हो गया। तो जो मैक्सिमम पावर वाला रहेगा उसको ले लेंगे, हो गया। LCM क्या होगा, x cube and y cube. ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि इससे जो भी LCM होता है अपने नंबर से तो डिविजिबल होता ही होता है। तो अब यहाँ देखिए LCM एक्स क्यूब से ये कट गया, वाई स्क्वायर से भी ये कट गया वाई टाइम्स में, इससे ये एच से एक्स क्यूब कट गया एक्स स्क्वायर में, वाई क्यूब से वाई क्यूब कट गया, यानी ए और बी दोनों से डिविजिबल हो गया। और LCM का मतलब ये होता है लीस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी वो छोटा से छोटा मल्टीपल होना चाहिए, वो उससे डिविजिबल होना चाहिए, उससे छोटा नहीं हो सकता। क्लियर हो गई पॉइंट। तो इसका LCM क्या होगा, x cube and y cube. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोल रहा है, the LCM of two number is two twenty four hundred, which of the following which of the following can not be there. बोल रहा है दो नंबर का LCM जो है चौबीस सौ है, ट्वेंटी फोर हंड्रेड है, ठीक है, इसमें से वो नंबर कौन सा नहीं हो सकता। ठीक है, अभी अभी हमने बताया कि जो LCM होता है अपने नंबर से पक्का है कि डिविजिबल होगा ही होगा। ठीक है, तो जैसे ए हो गया, अब ए की बारी, तो थ्री हंड्रेड से ये डिविजिबल है, ये को हो सकता है, फोर हंड्रेड से डिविजिबल है ये भी होगा, सिक्स हंड्रेड से डिविजिबल है ये भी होगा, लेकिन फाइव हंड्रेड से डिविजिबल नहीं है। अगर इससे डिवाइड करेंगे तो ये डिविजिबल नहीं होगा। ठीक है, ठीक है, तो जिससे डिविजिबल होगा वो उसका नंबर हो ही नहीं सकता। तो आंसर क्या होगा, सी।
500, 500 से ये डिविजिबल नहीं है। Next, the ratio of LCM and HCF of the least composite and least prime number. क्या बोल रहा है? LCM of and HCF of least composite and least prime number. Least composite number का और लीस्ट prime number का LCM और HCF चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले ये बताओ कि लीस्ट कंपोजिट नंबर होता कौन है? लीस्ट कंपोजिट नंबर, तो लीस्ट कंपोजिट नंबर होता है 4, और लीस्ट prime number कौन होता है भाई? लीस्ट prime number होता है 2। क्लियर है? अगर 2 और 4 का हम LCM निकालें, इसको 2 स्क्वायर लिख सकते हैं, ये 2 पावर 1। अगर 2 और 4 का LCM निकालें तो LCM क्या होगा? इसमें भी 2 कॉमन है, इसमें भी 2 कॉमन है, तो 2 स्क्वायर हो गया, मैक्सिमम तो यही है। क्लियर हो गई पॉइंट। और HCF जब हम निकालते हैं तो HCF में होता है जो कॉमन हो, जैसे 2 पावर 1 है, यहाँ 2 पावर 2 है, तो कॉमन क्या है? सिर्फ 2 है, ठीक है। तो LCM 2 स्क्वायर, HCF 2, यानी LCM क्या हो गया 4 और HCF हो गया 2। क्लियर है पॉइंट। नेक्स्ट क्या बोल रहा है वो? बोल रहा है कि तीन पर्सन है जो भी है, वो मॉर्निंग वॉक के लिए गए, तो इस सब का स्टेप का साइज अलग अलग है, ठीक है। एक का है 30 सेंटीमीटर, दूसरे का है 36 सेंटीमीटर और तीसरे का है 40 सेंटीमीटर। क्लियर है? तो बोल रहा है मिनिमम वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल करे, ठीक है, इक्वल भी होना चाहिए ये सब, ठीक है। तो उसका जो स्टेप्स है, ठीक है, क्या बोल रहा है, each can cover the same distance in complete steps, यानी स्टेप भी कंप्लीट होना चाहिए। कोई 5 स्टेप चला, कोई 4 स्टेप चला, कोई 6 स्टेप चला, एग्जाम्पल के लिए। तो ये फिक्स है, नहीं, ये नहीं होना चाहिए कि साढ़े पाँच स्टेप चल गया, साढ़े तीन स्टेप चल गया, पौने चार स्टेप चल गया, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। बोल रहा है कि कंप्लीट स्टेप्स भी हो और इक्वल डिस्टेंस हो, तो वो मिनिमम डिस्टेंस कितना होगा। जब भी मिनिमम की बात करते हैं तो निकलता है LCM, क्योंकि LCM के अंदर है लीस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी कम से कम वो कितना दूरी पे जाए तो इस सबका स्टेप्स मतलब नेचुरल नंबर में हो, फ्रैक्शन में ना हो, ठीक है, कंप्लीट स्टेप्स हो और ये सब इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल करें। तो तीनों कंडीशन में सबसे पहले हम निकालते हैं इसका LCM। तो LCM निकालने के लिए हम कर रहे हैं फैक्टर, तो इसको फैक्टर करते हैं 2 इंटू थ्री इंटू फाइव, इसको फैक्टर करते हैं 2 into two into three into three, इसको फैक्टर करते हैं 2 into two into two into five, तीनों को फैक्टर हो गया। अब इसको तो ऐसे ही लिख सकते हैं, इसमें तो कोई तीनों का पावर कुछ है नहीं। इसमें क्या है, टू स्क्वायर थ्री स्क्वायर, इसमें क्या है टू क्यू फाइव। अब आते हैं पॉइंट पे, LCM निकालो। LCM क्या होगा, तो टू में सबसे ज़्यादा पावर किसका है, टू के पावर थ्री, थ्री में सबसे ज़्यादा पावर किसका है, थ्री स्क्वायर, फाइव में सबसे ज़्यादा पावर किसका है, फाइव का, बस। तो ये क्या हो गया, eight into six into five, ठीक है, sorry eight into nine into five, तो ये हो गया थ्री सिक्सटी। तो थ्री सिक्सटी सेंटीमीटर अगर चलेगा तो इस सबका जो स्टेप्स होगा वो कंप्लीट हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं। तो पहला जो है तीस सेंटीमीटर एक स्टेप पे चलता है, तो टोटल वो कितना चला, बारह स्टेप। दूसरा की अगर बात करते हैं वो कितना चला, दस स्टेप। तीसरा की अगर बात करते हैं वो चला नौ स्टेप। क्लियर हो गई पॉइंट। तो ये बारह चला तो तीन सौ साठ गया, वो दस चला तो तीन सौ साठ गया, ये नौ चला तो तीन सौ साठ गया। पूरी तरह से डिविजिबल है, आधा सुधा तो है नहीं। तो आंसर क्या होगा, मिनिमम वो थ्री सिक्सटी सेंटीमीटर चलेंगे तो इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल करेंगे और उनका स्टेप भी कंप्लीट होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Find the greatest number which on dividing 1251, 9377 and 50628 leaves remainder 1, 2 and 3 respectively. बोल रहे वो बड़ी से बड़ी संख्या, वो बड़ा से बड़ा नंबर कौन सा होगा जिससे इन तीनों को डिवाइड करने पे वन, टू और थ्री रिमाइंडर बचे। ठीक है, क्रमशः। तो वो कौन सा नंबर होगा जो तीनों को डिवाइड कर जाए। ठीक है, तो तीनों को डिवाइड करने वाला नंबर हमेशा किस में होता है, एचसीएफ में। एचसीएफ जो भी आएगा वो सबको डिवाइड करता है। एचसीएफ का मतलब है होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, तीनों में से जो कॉमन होगा, अब फैक्टर तो हमेशा डिवाइड करता है, तो जो कॉमन फैक्टर होगा वो तीनों को डिवाइड करेगा। तो मान लो सबसे पहले हमारे पास है वन टू फाइव वन, ठीक है, और इसको हम मान लेते हैं, एक फॉर्मूला लगा लेते हैं, A equal to B Q plus R. Clear है पॉइंट। तो ए यानी डिवाइड किसको करना है, one thousand two hundred fifty one को। बी कोशेंट भी नहीं पता है, बी जिससे डिवाइड होगा ये भी नहीं पता है, लेकिन रिमाइंडर कितना बच रहा है, वन। ठीक है, इसको देखो, इसमें रिमाइंडर क्या बच रहा है, टू।
और इसमें रिमाइंडर क्या बच रहा है, थ्री। ध्यान दीजिए बात को, इस सबको सेम नंबर से डिवाइड होना है तो इसलिए, लेकिन कितना टाइम में डिवाइड होना है, अलग अलग टाइम्स में डिवाइड होंगे। तो यहाँ पे क्वोशेंट तीनों का अलग अलग होगा, Q one, Q two, Q three. लेकिन यहाँ पे अगर देखें बी सबका सेम है क्योंकि सेम नंबर से तीनों डिवाइड होने वाले हैं। इसका रिमाइंडर वन है, इसका रिमाइंडर टू है, इसका रिमाइंडर थ्री है। तो यहाँ पे अगर सॉल्व करेंगे B Q one equal to, ये इधर जाके माइनस हुआ, क्या हो गया वन थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी, ये इधर जाके माइनस हो गया, क्या हुआ nine hundred sorry nine thousand three hundred seventy five, ये हो गया fifteen thousand six hundred twenty five. ठीक है, हमें क्या फाइंड करना है, बी, और बी क्या है, तीनों में कॉमन है, तो तीनों में कॉमन निकाल देते हैं। तो तीनों में कॉमन क्या होगा, ठीक है, वो बड़ी से बड़ी कॉमन चाहिए, तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर चाहिए, यानी एच सी एफ चाहिए। तो एच सी एफ निकालने से पहले इसको फैक्टर करते हैं। ठीक है, तो इसको फैक्टर करेंगे तो क्या आएगा, ठीक है, मैं इसका फैक्टर कर लो यहाँ one two five zero two six two five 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 and five. तो क्या आया इसका factor, two into five power four. अगर इसी तरह इसका फैक्टर निकालते हैं तो क्या आएगा,
Six two five, बाकी तो सेम हो गया, one two five, twenty five, five, ठीक है, क्या इसका three into five power five, ठीक है, उसी तरह इसका फैक्टर निकाल देते हैं, इसका फैक्टर क्या होगा, फाइव थ्री वन टू फाइव, बाकी सब सेम है, ठीक है।
तो इसका फैक्टर हो गया फाइव पावर सिक्स। तो यहाँ पे देखिए जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है, कॉमन तो यहाँ पे तीनों में फाइव ही है, लेकिन जो सबसे कम होता है पावर, जो कॉमन होता है कॉमन के पावर्स जो सबसे कम होगा यानी फाइव पावर फोर। तो एच सी एफ क्या हो गया, फाइव पावर फोर। तो फाइव पावर फोर यानी कि सिक्स टू फाइव। ठीक है, तो सिक्स टू फाइव से अगर डिवाइड करते हैं तो इसका रिमाइंडर क्या बचेगा, वन, इसका टू और इसका थ्री। ठीक है, तो आंसर क्या होगा, सिक्स टू फाइव। बात समझ आ गई, क्लियर है? तो आंसर होगा सिक्स टू फाइव। देखिए इस तरह के अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि check whether six power n can end with the digit zero for any natural number n. तो क्या सिक्स के पावर एन रखते हैं और एन कोई भी नेचुरल नंबर है तो लास्ट में जीरो आएगा क्या? आगे तो कुछ आ जाए, लास्ट में जीरो आएगा क्या? तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। ठीक है, नहीं आ सकता। क्यों नहीं आ सकता भाई? तो इसका मेन रीजन है कि एनी नंबर।
कोई भी नंबर हो that can be that can end with digit zero, ठीक है, any number can end with digit zero, कोई भी नंबर जिसके लास्ट में जीरो हो, ठीक है, वो क्या होना चाहिए, must contain two and five as their prime factor. Prime factor देखिए किसी भी डिजिट के लास्ट में अगर जीरो आता है, ठीक है, तो ये जरूरी होना चाहिए कि उसका प्राइम फैक्टराइजेशन में टू और फाइव होना ही होना चाहिए। अगर सिक्स का हम प्राइम फैक्टर करते हैं तो क्या आ रहा है, टू एंड थ्री, यही आ रहा है, फाइव तो आ नहीं रहा है, तो इसीलिए इसके लास्ट में जीरो नहीं होंगे। तो यहाँ पे स्टेटमेंट लिख लेंगे, we can not, can not see, we can see that six power n can only two and three, ठीक है, as we can see that six power n can only two and three as their prime factor, therefore ठीक है, तो हम बोल देंगे कि क्या बोल देंगे, as we see that six power n can only two and three as their prime factor, there therefore it can end with digit zero, ठीक है, सिक्स के पावर एन, सॉरी, तो सिक्स के पावर एन है, ठीक है, उसकी सिक्स का जब हम फैक्टर कर रहे हैं तो सिर्फ दो और तीन आ रहा है, ठीक है, इस वजह से उस उसका पावर कुछ भी रख दे लास्ट में जीरो नहीं आएगा। क्लियर है पॉइंट? लास्ट में जीरो तभी आएगा, एंड में जीरो तभी आएगा जब किसी भी नंबर का जब प्राइम फैक्टर करते हैं उस प्राइम फैक्टर में टू और फाइव दोनों होना चाहिए। ओके, देखो explain why seven into eleven into thirteen plus thirteen and something, एक और क्वेश्चन है यार, कंपोजिट नंबर, ठीक है, ये दोनों कंपोजिट नंबर है, एक्सप्लेन करें। तो इसका मेन मोटो क्या है, अब समझिए पॉइंट को। कंपोजिट नंबर होता कौन है? जो प्राइम नहीं होता है वो कंपोजिट होता है, यानी कंपोजिट नंबर का फैक्टर जो है वन और इस सेल्फ के अलावा भी कोई भी ना कोई हो, मिनिमम एक तो होना ही चाहिए, ठीक है। जैसे फोर है, ठीक है, फोर तो कंपोजिट नंबर है, क्योंकि फोर को हम वन भी इसका फैक्टर है, फोर भी है, साथ में दो भी है, ठीक है, इसलिए ये कंपोजिट नंबर है। पॉइंट पे आते हैं, तो ये इसको सबसे पहले प्रूफ करना है।
ठीक है। तो एक काम करते हैं, इसमें से हम थर्टीन कॉमन ले लेते हैं। तो जैसे ही थर्टी कॉमन लेंगे तो ये हो गया सेवन इंटू इलेवन, ये इसमें तो हो गया प्लस वन, ठीक है, यानी थर्टीन इंटू सेवेंटी वन। तो इसका प्राइम फैक्टर जो हो गया, सबसे पहले तो ये टोटल नंबर हो गया seven into eleven plus into thirteen plus thirteen जो भी आएगा ये हो गया वन हो गया। इसके अलावा एक और फैक्टर हो रहा है, ठीक है, factor of seven into eleven into thirteen plus thirteen one thirteen seventy eight, ठीक है, ये भी हुआ फैक्टर, ये भी हुआ। अब इसका बहुत सारा फैक्टर हो जा रहा है, ठीक है, इस तरह से दिखा सकते हैं आप। सो इट इज कंपोजिट, क्योंकि इसका फैक्टर वन से ज़्यादा हो रहा है इसलिए ये क्या है, कंपोजिट है। दूसरी तरफ इधर चलते हैं, इसको भी सेम चीज़ करेंगे। अगर फाइव कॉमन लेंगे तो ये क्या बचेगा, seven into six into five तो ले लिए हैं, four into three into two plus one, क्योंकि इसमें से फाइव लिए हैं तो ये हो गया प्लस वन, ठीक है। तो इसको भी आप चाहे तो सॉल्व कर सकते हैं या तो इसी तरह छोड़ दो, ठीक है। तो इसका भी अगर फैक्टर की बात करें, ओके, तो इसका भी फैक्टर बहुत सारे हो जाएंगे। एक तो फाइव हो रहा है, एक ये पूरा हो रहा है और एक दोनों का मल्टीपल हो रहा है, जो भी आप मल्टीप्लाई करके लेकर आते हैं, ठीक है। फैक्टर ऑफ बोल दीजिए seven into six into five into four into three into two into one plus five, इसी का फैक्टर चाहिए हमें। तो इसका फैक्टर एक तो फाइव सामने दिख रहा है, ठीक है। दूसरा इन सबको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, ठीक है। जैसे मल्टीप्लाई किए देखिए कि इसका रिजल्ट जो है वो आ रहा है, ठीक है, वन, नहीं ऐड भी करना है ना, तो फाइव होगा, इसका मल्टीप्लाई जो होगा वो क्या होगा, वन ऐड करके। तो पहला तो फैक्टर फाइव हो गया, दूसरा फैक्टर ये हो गया, तीसरा फैक्टर वन होगा और चौथा फैक्टर इन दोनों का भी प्रोडक्ट हो गया, इन दोनों का प्रोडक्ट जितना भी आया ये भी इसका फैक्टर हो गया। तो इतने सारे जब इसके फैक्टर हो गए तो बोल सकते हैं, क्या बोलेंगे, तो इट इज कंपोजिट।
ठीक है, तो ऐसा बोल सकते हैं। तो ये भी एक कंपोजिट नंबर है, क्यों? क्योंकि इसका फैक्टर वन और इस सेल्फ के अलावा भी कुछ आ रहा है। वही तो हमें दिखाना है कि इसका फैक्टर वन और इस सेल्फ के अलावा भी कुछ आ रहा है, इसलिए ये क्या है, कंपोजिट है। ठीक है, देखिए इस तरह के क्वेश्चन तो अक्सर आते ही आते हैं, फिक्स है आना है, एक क्वेश्चन तो दे ही देगा। तो इसको सॉल्व करने का सबसे आसान तरीका क्या है, ध्यान दीजिए। इसमें जो मेथड यूज करते हैं उस मेथड का नाम है कॉन्ट्राडिक्शन मेथड। इस मेथड में क्या करते हैं, खुद को ही गलत साबित करना होता है। तो हमें क्या प्रूफ करना है, इरेशनल। ठीक है, इरेशनल के बारे में हमें नहीं मालूम है कि इरेशनल की बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टीज, ठीक है, लेकिन एक चीज़ हमें मालूम है कि रेशनल नंबर जो होता है वो क्या होता है। क्लियर है? तो हमें रेशनल नंबर पता है। तो अगर रेशनल नंबर पता है, अगर रेशनल नंबर पता है बाय द वे, तो क्लियर है भाई, हो जाएगा जो भी है। तो चलिए देखते हैं। तो मान लेते हैं लेट, मान लेते हैं let to be root five is a rational number. ठीक है, मान लेते हैं root five is a rational number, it is a form of P by Q. ठीक है, और P and Q are co prime, यहाँ पे ही सारा मामला है, co prime integer and Q does not equal to zero. समझिए सबसे पहले पी बाई क्यू के फॉर्म में तो है, लेकिन यहाँ पे पी और क्यू क्या है, को प्राइम है, और कोई भी रेशनल नंबर का स्टैंडर्ड फॉर्म होता है वो हमेशा को प्राइम ही होगा। जैसे मान लेते हैं थ्री बाई सिक्स, तो इसका जो कॉमन फैक्टर है वो थ्री है इसका, ठीक है, ये को प्राइम नहीं है, लेकिन इसका स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होगा, वन बाई टू, ये को प्राइम है। ठीक है, तो बोल सकते हैं क्या कि ये को प्राइम है। तो अगर ये को प्राइम है तो इसको स्क्वायर हटाने के लिए मल्टीप्लाई करते हैं, बोलते हैं squaring both side, squaring both side. जैसे ही स्क्वायरिंग बोथ साइड करते हैं तो ये होगा five equal to P square by Q square, यानी five Q square equal to P square. आगे लिख सकते हैं कि P square by five equal to Q square. Clear है point? P square by five equal to Q square. इसका मतलब है कि पी स्क्वायर को फाइव डिवाइड कर रहा है क्यू स्क्वायर टाइप में, यानी कि P square is divisible by five. जब पी स्क्वायर फाइव से डिविजिबल हो रहा है तो बोल सकते हैं P is also divisible by five, also divisible by five. Clear? अब यही चीज समझने के लिए और भी मान लेते हैं, let's P equal to five R, तो पी स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा, ट्वेंटी फाइव आर स्क्वायर हो जाएगा। अब पी स्क्वायर इक्वल टू क्या है हमारे पास, फाइव क्यू स्क्वायर है, तो five Q square equal to twenty five R square होगा।
अब यहाँ से देखिए कट गया, तो Q square equal to five R square, ठीक है, तो Q square by five equal to R square ऐसा बोल सकते हैं। जब ऐसा बोलेंगे तो बोल सकते हैं कि Q square is divisible by five, clear है, Q square is divisible by five, Q square is divisible by five, ठीक है। चलो यहीं रफ करके मैं बना देता हूँ, ठीक है, जिसको नोट करना होगा उसको वीडियो को पॉज करके नोट कर लेगा। देखिए तो बोल सकते हैं Q square is divisible by five, Q is also divisible by five, also divisible by five, Q भी फाइव से डिविजिबल हो रहा है, पी भी फाइव से डिविजिबल हो रहा है, ठीक है। So five is common of P and Q, ठीक है। So P and Q are not co prime, clear है, क्योंकि अगर को प्राइम होगा तो उसका सिर्फ कॉमन फैक्टर वन होगा, ठीक है, यानी उसका सिर्फ क्या होगा, वन हो सकता है। तो P और Q क्या है, को प्राइम नहीं है। अगर P और Q को प्राइम नहीं है तो बोल सकते हैं कि हमने जो माना है, आवर एजम्पशन इज रॉन्ग, हमने जो माना है कि P बाई Q एक रेशनल नंबर है वो गलत है, our assumption is wrong. So root five is an irrational number, इस वजह से रूट फाइव क्या है, एक इरेशनल नंबर है। क्लियर हो गई पॉइंट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इ-, इस तरह की क्वेश्चन तो हमेशा बोर्ड में देता ही देता है, कुछ ए-, इस तरह की भी प्रॉब्लम आ जाते हैं। तो यहाँ पे बोला है two plus root three by five is irrational number given that root three is irrational number, ठीक है। तो इसको भी वही मान लेते हैं कि मान लेते हैं let's to be two plus root three by five is a rational, तो यानी कि two plus root three by five होगा पी बाई क्यू के फॉर्म में, बाई रेशनल है तो जब यहाँ थ्री है ना, two plus root three by five P by Q, तो ये पी बाई क्यू के फॉर्म में है तो रेशनल होगा ही होगा। तो देखते हैं two plus root three equal to क्या होगा, फाइव पी बाई क्यू, ठीक है। रूट थ्री इक्वल टू क्या हो गया, five P by Q minus two. तो यहाँ पे लिख सकते हैं we know that rational,
Divide rational equal to rational and rational minus rational equal to rational.
कहने का क्या मतलब है, मतलब ये है कि रेशनल में अगर रेशनल से मल्टीप्लाई करते हैं या डिवाइड करते हैं।
ठीक है, अगर रेशनल में रेशनल से मल्टीप्लाई करते हैं या डिवाइड करते हैं तो रेशनल होगा, और रेशनल में माइनस करेंगे या प्लस करेंगे तो भी रेशनल ही होगा। तो यहाँ पे ये रेशनल है, इसमें फाइव से मल्टीप्लाई किए तो रेशनल हुआ, और माइनस टू किए तो भी रेशनल हो गया। तो यहाँ पे रूट थ्री क्या है, इरेशनल है। रूट थ्री क्या है, इरेशनल है, और ये क्या है, रेशनल है। तो रेशनल और इरेशनल आपस में तो इक्वल हो ही नहीं सकते। तो irrational does not equal to rational, so our assumption is wrong. ठीक है, क्या वो हो गया, हमारा एजम्पशन रॉन्ग हो गया। तो अगर रॉन्ग हो गया तो इरेशनल, अगर ये रेशनल नहीं है तो फिर क्या है, नंबर तो दो ही तरह के होते हैं बेसिकली, या तो रेशनल होंगे या दूसरा इरेशनल होंगे। यानी कि ये है रेशन इरेशनल, ठीक है, क्योंकि रेशनल है नहीं तो ये क्या है, इरेशनल है। बात समझ गए? तो इस तरह के क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं बोर्ड के एग्जाम्स में, तो ध्यान से प्रैक्टिस कीजिए। और इस बार का बोर्ड के एग्जाम्स के बारे में एक बेहतर चीज़ें समझ सकते हैं आप अगर चाहे तो, ठीक है। वो ये है, वो ये है, इस बार के एग्जाम में एक बेहतर चीज़ है ये समझ सकते हैं। बोर्ड ने ये अनाउंस किया है कि जो क्वेश्चन होंगे वो कॉम्पिटिटिव लेवल्स के होंगे। तो अगर कॉम्पिटिटिव लेवल्स के क्वेश्चन सुन के बहुत सारे बच्चे डर रहे हैं या घबरा भी रहे हैं कि कैसा क्वेश्चन होगा, क्या होगा। देखिए बोर्ड का कहना है कि क्वेश्चंस तो वही होंगे, सिलेबस तो वही है, सिंपली बस थोड़ा सा इंटेलिजेंस यूज कीजिए, हो गया। ये अच्छा भी है, बहुत सारे बच्चे एकदम रट्टे रटाए मैथ को भी रट के चले जाते हैं एकदम। तो ये थोड़ा सा आप दिमाग यूज कीजिए, घबराने की ज़रूरत नहीं है, पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है, आराम से पढ़ते रहिए, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे कुछ नए लेक्चर्स के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।